नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि आपके पास अगर आपने इंश्योरेंस जो इंडिया पोस्ट की तरफ से बीमा जो दिया जा रहा है 10 लाख का, अगर आपने वो करा लिया है तो आपके पास एक इस तरीके से कार्ड आपको मिला होगा। अब इस कार्ड का बेनिफिट क्या है, आप इस कार्ड से आप जो है आई जो इंडिया पोस्ट की ऐप होती है उसमें लॉगिन करके आप अपना डिटेल्स देख सकते हैं, क्योंकि आपको साथ में बैंक अकाउंट ओपन करके दिया जाता है तो आप ट्रांजेक्शन भी अगर करना चाहें तो कर सकते हैं। तो लॉगिन करने के लिए क्या करना होगा, आपको कार्ड चाहिए और आपको अब आपको आपके जो आपके पास कार्ड मिला उसमें लॉगिन करना है तो आपको यहाँ पे टाइप करना IPPB करके टाइप करना होगा। और जैसे ही आप इसमें सेलेक्ट करते हैं आपको यहाँ पे देखिए नीचे लिख के आ जाएगा IPPB mobile banking. तो आपको सिंपल सी ओपन करना होगा और ओपन करने के बाद मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे क्या करना है। जैसे ही आप ओपन करते हैं, देखिए मेरे पास दो यहाँ पे IPPB, क्योंकि मैंने ड्यूअल ऐप करके लॉगिन करके रखा है कि ऑलरेडी मेरा जो है एक ऐप में अकाउंट जो है लॉगिन है। सेकेंड ऐप में लॉगिन करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पे आप कैसे लॉगिन कर सकते हैं और कैसे आप अपने बैंक की हिस्ट्री देख सकते हैं। तो चलिए हमारा ये ड्यूअल वाला ऐप है, इसमें मैं क्लिक करता हूँ। आप यहाँ पे देखिए आपके पास जो कार्ड मिला होगा, जो जो आप ये कार्ड स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये कार्ड आपको मिला होगा। अब यहाँ पे देखिए जैसे ओपन करेंगे ऐप को तो यहाँ पे अलाउ करना पड़ेगा। उसके बाद आगे का प्रोसेस बताता हूँ। अब यहाँ पे फिर से आपको लोकेशन के बारे में पूछ रहा है कि भाई आपका जो है allow IPPB mobile to access this device location, तो यहाँ पे while using the app first वाला करना। अब यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे। ये पूछा है एक account number, customer ID, date of birth और मोबाइल नंबर। तो देखिए अब जब कार्ड आपको मिलेगा, मैं आपको बता दूं ये जो कार्ड मिला है, अब इस कार्ड में देखेंगे यहाँ पे बारकोड होता है, बारकोड के नीचे नंबर होता है, सीरियल नंबर, वो कार्ड का सीरियल नंबर होता है। नीचे देखेंगे वहाँ पे लिखा रहेगा क्लियरली नाम, उसके बाद नीचे लिखा रहेगा आप यहाँ पे अकाउंट नंबर, उसके बाद नीचे लिखा है CIF number. तो यहाँ पे देखिए ये कस्टमर आईडी नंबर है और ये ये चीज़ें जो है आपको लगेंगी इसमें इस ऐप को लॉगिन करने के लिए। तो जैसे देखिए अब मेरे पास ये कार्ड है, अब यहाँ पे देखिए आपको आपका नाम दिया गया है, आपका कार्ड नंबर दिया गया है, आपका IF ये जो कस्टमर आईडी नंबर है वो भी दिया गया है। तो इसमें ये ध्यान दीजिए जो ऊपर दिया गया है यहाँ पे बारकोड के नंबर जो सीरियल नंबर दिया है वो आपका कार्ड का सीरियल नंबर है, तो वो आपको कहीं पे भी एंटर नहीं करना है। तो चलिए फर्स्ट मैंने अकाउंट नंबर एंटर करता हूँ। अकाउंट नंबर देखिए मिडिल में लिखा है नाम के जस्ट नीचे। फटाफट मैं सब डाल देता हूँ, उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस बताता हूँ। इस वीडियो बने रहेगा, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाले वीडियो जो है आप लोगों के लिए बना के लाया करता हूँ। कस्टमर आईडी देखेंगे सबसे लास्ट में जो लिखा है CIF number, वो आपका कस्टमर आईडी होता है।
यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ आएगी। डेट ऑफ बर्थ जो आपने करेक्टली वहाँ पे डाला है वही सेम डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे भी एंटर करना होगा। सेम आपने जो मोबाइल नंबर वहाँ पे दिया है जब अकाउंट आप ओपन कर रहे थे, लाइक मेडिकल आपका जो इंश्योरेंस है, जब आप इंश्योरेंस बीमा बनाते वक्त जो आपने मोबाइल नंबर दिया वही नंबर आपको यहाँ पे भी एंटर करना होगा, क्योंकि आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा और उसी से ही ये लिंक है। तो जैसे ये सब ये सब चीज़ें डाल देते हैं, अकाउंट नंबर, आई यहाँ पे कस्टमर आईडी और डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे मोबाइल नंबर, उसके बाद नीचे यहाँ पे देखिए लिखा आएगा रजिस्टर का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करेंगे। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए फिर से यह विंडो खुलेगा नया। अब क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है कि भाई न्यू एम पिन सेट करें, जैसे आप मोबाइल में लॉक कोड डालते हैं वैसे ही यहाँ पे आपको एक लॉक कोड डालना होगा। तो यहाँ पे जो ऊपर आपने डाला है वही सेम आपको नीचे भी डालना होगा और उसके बाद यहाँ पे सेट एम पिन पे क्लिक करना होगा। तो जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देखिए कुछ ऐड सिक्योरिटी क्वेश्चंस है, जो कि जैसे कभी पासवर्ड भूल जाते हैं तो आपको रीसेट करने के लिए ये सब चीज़ें काम आएंगे। तो पहला दिखा लिखा है यहाँ पे what is the place of your birth, आपकी जन्म जो है कहाँ पे हुआ था वो आप ले सकते हैं, या फिर यहाँ पे देखिए राइट में देखिए एरो है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको और भी क्वेश्चन मिल जाएंगे। अगर आपको लगता है तो आप वो क्वेश्चन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे ही आपको ये पांचों चीज़ें मतलब one two three four sorry four चीज़ें जो आपका है यहाँ पे, ये जैसे आप भर देते हैं, ये आप मेक श्योर आप ध्यान दीजिएगा जो आप ऐड करें, यहाँ पे आई पे क्लिक करके आप फिर से दोबारा देख सकते हैं और आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा ताकि इन फ्यूचर में कभी दिक्कत आए तो आप वापस से देख सकें कि भाई आपने क्या ऑप्शन सिलेक्ट किया के रखा था। चलिए हम सबमिट पे क्लिक करते हैं। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि allow IPPB mobile to make and manage phone calls, ठीक है, तो यहाँ पे अलाउ कर देंगे। अब अलाउ करने के बाद यहाँ पे देखते हैं क्या पूछता है। अब यहाँ पे एंटर ओटीपी जो है ऑटोमेटिकली ये रीड कर लेगा आपको ओटीपी। तो ये देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली लिख के आ गया और enjoy banking with us. Login पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपने एम पिन सेट किया था स्टार्टिंग में वही आपको एम पिन यहाँ पे एंटर करना होगा। अगर आप भूल जाते हैं तो यहाँ पे फॉरगेट एम पिन पे क्लिक करके रीसेट कर सकते हैं। लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपने एम पिन सेट किया था स्टार्टिंग में वही आपको एम पिन यहाँ पे एंटर करना होगा। अगर आप भूल जाते हैं तो यहाँ पे फॉरगेट एम पिन पे क्लिक करके रीसेट कर सकते हैं। अब देखिए ये अकाउंट जो है आपका प्रॉपरली ओपन हो गया, यहाँ ऊपर आपका नाम आ गया। यहाँ पे देखिए मिनी स्टेटमेंट जो दिया है, जब आप इंश्योरेंस आपने कराया था बीमा, जैसे आप अभी कराया है तो अभी आपका दिखाएगा। अगर आपने एक दो इंस्टॉलमेंट आपने भर दिया है जो फाइव हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ भरा जा रहा है तो वो भी आपको इस हिस्ट्री में दिख जाएगा। चलिए मैं इस पर क्लिक करते हैं। हमने इसको आज ही ओपन कराया। देखिए यहाँ पे फाइव हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ हमने जो है डिपॉजिट किया है और उसके बाद यहाँ पे देखिए टाटा से टाइप है, टाटा की तरफ से बीमा है तो जो कि इंडिया पोस्ट से टाइप कर दिया गया है। तो ये देखिए यहाँ पे फाइव हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ डेबिट कर लिया गया है जो कि मेरे अकाउंट से कट गया है। तो गाइस आप जो भी आप पेमेंट करेंगे ट्रांजेक्शन वो आप यहाँ पे देख सकते हैं और इसकी लिमिट जो है जीरो बैलेंस है और इसमें ट्रांजैक्शन की लिमिट जो है अब अप टू टू लैक्स तक आप कर सकते हैं। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि वीडियो की प्रोसेस आपको समझ में आ गया प्रॉपरली, स्टेप बाय स्टेप समझ में आ गया होगा। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह इन्फॉर्मेशन वाले वीडियोस जो है आप लोग के लिए मैं बना के लाया करता हूँ। चलिए मिलेंगे, नए कार्ड बनता है कैसे ओपन कराया जाता है, ये सारी चीज़ें आपको पता नहीं है तो मैं आई बटन में वीडियो दे दूंगा, वीडियो का लिंक, तो आप वहाँ पे क्लिक करके, ऑलरेडी मैं इसमें बना दिया हूँ तो आप वहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हैं। सो गाइस आज के लिए इतने का था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो की स्टेप बाय स्टेप समझ में आ गया होगा। अगर आपने अभी तक कार्ड नहीं बनवाया है, आपने अभी तक बीमा नहीं कराया है, कैसे कराना है, कार्ड कहाँ मिलेगा, ये सारी प्रोसेस मैं बना ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। आई बटन में वीडियो का लिंक दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप देख लीजिएगा। और अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।